हे गाइज, मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आपका gs pathshala में। ये हमारा NCERT class six का तीसरा चैप्टर है, भोजन संग्रहण से उत्पादन तक। अभी तक हमने देखा था कि इंसान जो थे फूड गैदरर थे, भोजन संग्रह करते थे, उसे चुनकर खाते थे, फिर शिकार करना शुरू किया। अब यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस आता है। गाइज, हम लोग देखते हैं कि भोजन जो है वो मेनली दो तरह से मिलते हैं, एक पेड़ पौधे से, दूसरा पशुओं से। पेड़ पौधे से हमें मिलते हैं अनाज, फल, सब्जी। पशुओं से मीट, अंडा, दूध। तो ये हमें पेड़ पौधे और पशुओं से मिलने वाले भोजन के टाइप्स हो जाते हैं। लेकिन पेड़ पौधे से के पेड़ पौधे का कौन सा भाग खाने योग्य है, कौन सा भाग खाने योग्य नहीं है, ये भी चेक करना पड़ता था। पशुओं में से कौन सा पशु खाने योग्य है, कौन सा पशु खाने योग्य नहीं है, ये भी देखना पड़ता था। एक तो ये प्रॉब्लम आ गया। दूसरा प्रॉब्लम क्या होता था कि ना भिन्न भिन्न पशु जो है या पौधे जो होते थे वो अलग अलग जलवायु में अलग अलग तरह का प्रोडक्शन देते थे। जैसे सर्दी में जो पेड़ पौधा हमें फल देता है वो गर्मी में नहीं देता, जो गर्मी में देता वो सर्दी में नहीं देता। यानी अगर गर्मी में हमें किसी पेड़ पौधे से जो खाद्य पदार्थ मिल जा रहा है, ज़रूरी नहीं वो सर्दी में भी हमें मिल जाए उससे। तो एक जगह पर इंसान रह रहा, मान लेते हैं इंसान पंजाब में रह रहा हो, ये आदि मानव के समय का बात है, पंजाब में इंसान रह रहा हो, वहाँ पर उसे सर्दी के मौसम में जो फल मिल रहे हों, सर्दी का मौसम समाप्त हुआ, पेड़ पौधा फल देना भी समाप्त कर दिया, क्योंकि उनका सीजन था सर्दी का, गर्मी आ गया। अब इंसान मूव करेंगे कहीं और जहाँ पर उन्हें भोजन मिल पाए। उसी तरह से पशु जो होते थे वो भी चेंजेस होने के कारण, इन्वायरमेंट में चेंजेस होने के कारण इधर उधर मूव करते रहते थे। जैसे अगर गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो अगर पानी का कमी हो गया उस इलाके में, उस जंगल में, तो पानी की तलाश में पशु आगे बढ़ जाते थे, इंसान भी उनके पीछे पीछे चल जाते थे। तो हमने ये लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि इंसान घूमते बहुत थे, कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं, कभी दक्षिण कभी उत्तर, चारों तरफ कहीं ना कहीं घूमते रहते थे, पेड़ पौधों के तलाश में या पशुओं के तलाश में, यानी कुल मिलाकर अपने भोजन के तलाश में। और अलग अलग सीजन में अलग अलग पेड़ पौधे अपना प्रोडक्शन देते हैं। उसके बाद लेकिन क्या होता है, दस हज़ार ईसा पूर्व में हम लोग देखते हैं कि जलवायु में एकाएक परिवर्तन आता। अभी तक जो हमारा आइस एज था वो अब ख़त्म होने लगा और गर्मी बढ़ने लगा। गर्मी बढ़ने के कारण क्या होता है कि पौधों और पशुओं पशुओं में भी परिवर्तन आता है, उनका संख्या भी बढ़ता है। ये आप प्रैक्टिकली ऐसे देख सकते हो, अभी भी सर्दी के मौसम में घास आपको कम उगता हुआ दिखेगा, गर्मी में ज़्यादा दिखता है।
होता है क्या कि गर्मी जब आता है तो उन जो घास होते हैं या उस तरह के पेड़ पौधे होते हैं उनके लिए वेदर सुटेबल होने लगता है, जिसमें वो इजीली ग्रो कर सकते हैं। तो घास उगेंगे तो शाकाहारी पशु का भी संख्या बढ़ेगा, क्योंकि घास का मात्रा बढ़ रहा है तो उन, उनके भोजन का जो मात्रा है वो इजीली अवेलेबल होगा, जिस कारण से वो इजीली कंज्यूम कर पाएंगे तो उनका भी मात्रा बढ़ेगा। पशुओं शाकाहारी पशुओं का मात्रा बढ़ेगा, जिस कारण से मांसाहारी पशुओं को भोजन इजीली मिल पाएगा तो मांसाहारी पशुओं का भी मात्रा बढ़ेगा। यानी हमने देखा कि दस हज़ार ईसा पूर्व में जो जलवायु परिवर्तन होता है उस कारण से पौधों और पशुओं में भी परिवर्तन आता है, उनका मात्रा बढ़ना शुरू होता है। और लोग जब उनके चारों तरफ इर्द गिर्द ढेर सारे पेड़ पौधे पशु पक्षी दिखने लगते हैं तो उन्होंने जो लोग थे वो सभी ऑब्जर्व करना शुरू करते हैं कि कौन सा वनस्पति या कौन सा पेड़ पौधा खाने योग्य है, क्योंकि किसी भी पेड़ पौधे का सारा भाग तो खाने योग्य नहीं होता। जैसे आलू का जड़ खाने योग्य होता है, उसी तरीके से हम लोग देखते हैं टमाटर का जो तना से निकलता है टमाटर, वो खाने योग्य होता है, जड़ उसका नहीं खाया जा सकता है। हर पेड़ पौधे का अलग अलग वैसा प्रोडक्शन होता है जिसे इंसान कंज्यूम कर सकता है, खा सकता है। तो इंसान ने ऑब्जर्व करना शुरू किया कि कौन सा वनस्पति का कौन सा हिस्सा खाने योग्य है या कौन सा वनस्पति खाने योग्य है। दूसरा, इंसानों ने देखा कि ना बीज अंकुरित होते हैं, जैसे किसी फल का बीज जो मिट्टी में गिर जाता है, कुछ समय बाद वो अंकुरित होता है, उससे पौधा निकलता है और फिर वो ग्रो करने लगता है, फिर वो खुद फल देना शुरू कर देता है। तो इंसानों ने देखा कि हाँ, बीजों को से पेड़ पौधा का विकास किया जा सकता है, तब इंसान उसका देखभाल करना शुरू करने लगे। और पशुओं का जो मात्रा बढ़ गया था तो इंसान अब उसे पालतू बनाना शुरू किया। और सबसे पहले इंसानों ने कुत्ता को पालतू पालतू बनाया, उसके बाद हम लोग देखते हैं भेड़, बकरी, गाय, सुगर, इस तरह के पशु पालतू बन, बनाना शुरू किया गया। यानी कि जो जलवायु परिवर्तन हुआ इस कारण से पशुओं में और पौधों में परिवर्तन आया, उनका संख्या बढ़ा। लोग लोग ऑब्जर्व करना शुरू किए कि हाँ कौन सा खाया जा सकता है, कौन सा नहीं खाया जा सकता है। पेड़ पौधों को उगते देखें तो उनका देखभाल करना शुरू किए, क्योंकि उन, उनको पता चला कि इनसे, इन पेड़ पौधों से हमें भोजन मिल सकता है। पशुओं को भी पालतू बनाए। तो यहाँ पर इंसान खेती करना अब पशुपालन करना शुरू करने लगते हैं। इसके बाद का जो स्टेज आ जाता है, जब ये खेती करना शुरू करते हैं, पशुपालन करना शुरू करते हैं, तो अभी तक क्या था, अगर इंसान जब तक शिकारी था, इधर उधर घूम रहा, पशुओं के पीछे शिकार कर रहा, कंजप्शन कर रहा है, फिर पशुओं को पालतू बनाया तो पशुओं को लेके कहीं भी जाया जा सकता था, था तभी इंसान चल रहा है, इधर उधर घूम रहा है, भोजन के तलाश में भाग दौड़ रहा है, तो इंसान मूव अभी भी कर रहा था। लेकिन अब जो ये खेती करना शुरू किए तो अब उनका पैर बंध गया, अब वो घूम नहीं सकते थे, क्योंकि खेत को तो उठा के नहीं ले जा सकता है। और यहीं से इंसान का शुरू होता है बसने का प्रक्रिया, जिसे हम लोग कहते हैं इंग्लिश में डोमेस्टिकेशन। ये बारह हज़ार साल पहले शुरू हुआ, यानी दस हज़ार ईसा पूर्व में शुरू होता है। होता है क्या कि इंसान पौधे और पशु पशुओं का जो देखभाल करने लगते हैं, यानी पशुपालन जो शुरू कर दिए होते हैं, पौधे का देखभाल करने लगते हैं, तो पौधे तो ज़मीन में उग रहे हैं, अब ज़मीन को उठा के ले जाया नहीं जा सकता कहीं पर। अब इंसान एक जगह पर स्टिक होना शुरू करने लगते हैं, एक जगह रुकने लगते हैं। लेकिन ये जो पौधे थे या जंगली जानवर या पौधे जिसको इंसान पालना शुरू करते हैं, वो बाकी जंगली जंगली जानवरों से अलग होते हैं। जो ये पौधे या जानवर होते हैं बाकी जंगली जानवर या जंगली पौधों से अलग होते थे। इंसान चूज करते थे कि कौन सा पौधा उनको अनाज दे सकता है, कौन सा जानवर हिंसक ना हो, या कौन सा पौधा जिसका अनाज पकने के बाद भी उसके तने में लटका रहे, गिर के ज़मीन में ना गिर जाए, ताकि उसे यूज ना किया जा सके। तो वैसा ही इंसान पौधों को चूज करता था जिसका जिससे निकलने वाला खाद्य पदार्थ पकने के बाद भी तना में टिका रहे और जानवर हिंसक ना हो, उनके उन्हें ज़्यादा बीमारी ना होता हो, क्योंकि वो अगर बीमार होंगे तो ज़्यादा उनका देखभाल करना मुश्किल हो जाएगा। तो इंसान इस तरह का इस तरह के पौधे और पशुओं का देखभाल करना शुरू किए, पालना शुरू किए, पौधे उगाना शुरू किए। और धीरे धीरे समय के साथ ये जो पौधे थे या पशु थे ये अपने जंगली प्रजाति से अलग होने लगे। जैसे कुत्ता अभी जो हम लोग देखते हैं, लोकल जो हमें शहर में कुत्ता दिखता है वो और जंगली कुत्ता दोनों अलग होता है, क्योंकि वो इंसान के साथ रहने लगे तो इन थोड़ा थोड़ा उसमें चेंजेस आने लगा, अपने जंगली वैरायटी से अलग होने लगे। जैसे इंसान कभी किसी क्षेत्र में बस जाता है, अगर वो रहने वाला हो अमेरिका का, अगर इंडिया में आके रहने लगे किसी गांव में, तो उसमें चेंजेस आने लगता है, उसमें उस उस आसपास के लोगों का प्रवृत्ति आने लगता है। उसी तरीके से जानवरों के साथ हुआ, पौधे के साथ हुआ, जहाँ पर वो उन जिसके साथ वो रह रहे थे, जिस माहौल में रह रहे थे, उस तरीके से वो ढलना भी शुरू कर दिए जानवर और पेड़ पौधे। तो ये हमारा बसने का प्रक्रिया शुरू होता है, जहाँ पर इंसान एक जगह पर स्टिक होना शुरू हुआ खेती बाड़ी के कारण, पेड़ पौधे को उगाने के कारण। और यहीं पर जब बसना शुरू करता है इंसान, तब जीवन का एक नया प्रक्रिया शुरू होता है, जो आगे जाकर समाज बनता, परिवार बनता, परिवार से कुल बनता है, कुल से फिर समाज बनता है, ग्राम बनता है, जनपद, महाजनपद। ये लंबी स्टोरी फिर चलती है जिसे हम लोग आगे के वीडियोज में देखेंगे। तब यहाँ से एक नया जीवन शैली शुरू होता है। यहाँ पर इंसान जो बसना शुरू कर दिया था, अब खेती करने के कारण इंसान एक जगह स्थिर हो गया। तो जब इंसान स्थिर हो गया, खेती किया, तो खेती जब भी करता, कुछ भी फल उगाते हों, सब्जी उगाते हों या अनाज उगाते हों, तो उन्हें समय लगता है ग्रो करने में और उनसे उनका प्रोडक्ट लेने में। तब अब इंसान उसको छोड़ के नहीं जा सकता था। और चूंकि प्रोडक्ट मिलने में काफ़ी समय लगता है, प्रोडक्ट जब मिल जाता है तो उससे दोबारा जो प्रोडक्ट निकलेगा, यानी जैसे खेती किए गेहूँ उगाएँ, काफ़ी समय के बाद उससे गेहूँ हमें मिल गया, तो वो अब जो दोबारा वो गेहूँ का बीज बोएंगे और वो वापस से उगेगा, फिर वो अनाज देगा, तब तक में तो काफ़ी समय लगेगा। तो उतने समय के लिए वो अनाजों का भंडारण करना शुरू किए, अनाज को खाने के लिए भी भंडार करना शुरू किए और नेक्स्ट टाइम उसे बीज को गाड़ कर पौधा उगाने के लिए भी भंडार करना शुरू किया। यानी स्टोरेज का सिस्टम यहाँ से शुरू होता है। जो नया जीवन शैली होता है, एक जगह तो इंसान स्थिर हो गया, अब एक छोटा मोटा कबीला बसना शुरू हो गया, लोगों का झुंड बसना शुरू हो गया, अब लोग अनाज को स्टोर करना भी शुरू कर देते हैं। और ये जो जीवन अस्थायी होता है तो इसको हमें हम समझने के लिए एक बहुत अच्छे तरीके से एक क्रोनोलॉजी में देखते हैं कि इंसान पहले भोजन संग्रह रखते हैं, फूड इकट्ठा करते रहते थे जहाँ मन वहाँ से जहाँ से जो उन्हें खाने योग्य भोजन मिल गया। फिर शिकार करना भी शुरू कर दिए। शिकार करते करते उन्हें एहसास हुआ कि इन्हें पशुओं को पाला जा सकता है, तो पशुपालक बन गए। फिर उन्हें जब क्लाइमेट चेंजेस होता है दस हज़ार ईसा पूर्व में, तो उन्हें एहसास होता है कि पौधों को उगाया जा सकता है और उनसे प्रोडक्शन लिया जा सकता है, तो खेती बाड़ी भी शुरू कर दी, यानी कृषक भी बन गए। और यहीं से इस कृषक बनने के कारण लोग अस्थायी जीवन जीना शुरू कर देते हैं, यानी इंसान अब अस्थायी जीवन जीने लगते हैं। तब अब इंसान एक जगह पर जब स्टिक हो जाते हैं, लोग एक जगह पर स्टिक हो गए, रुक गए हैं, वहाँ पर खेती बाड़ी कर रहे हैं, तो लेकिन सारे लोग एक झुंड में जितने लोग होंगे सारे के सारे तो खेती नहीं कर रहे होंगे, कुछ लोग होंगे जो घर में भी बैठे होंगे। और वो जो घर में बैठे होते थे वो और भी दूसरा काम करना शुरू कर देते थे। वो करते थे कलाकारी का काम करते थे, जैसे बर्तन बनाना शुरू किए या खेती बाड़ी शुरू किए, इस तरीके का और भी काम करना शुरू कर देते थे। इसके बाद हम लोग देखते हैं ये जो अस्थायी जीवन शुरू होता है, इसके बाद अस्थायी जीवन में किस तरीके से लोग अपना जीवन व्यतीत करते हैं उसके बारे में जानने के पहले हम लोग देखते हैं कि कौन कौन सा इम्पोर्टेंट साइट था जहां पर आरंभिक कृषक और पशुपालक के हमें साक्ष्य मिलते हैं। जैसे ये पूरा स्थल में हम लोग देखते हैं, ये मेहरगढ़ जो कि हमारा यहाँ पर है मेहरगढ़, यहाँ से हमें मिला गेहूँ, जौ, भेड़, बकरी, मवेशी। उसी तरीके से आधुनिक जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पर कोलावाडी है, ये हमारा हो जाता कोलाडी, यहाँ से भी हमें मिला चावल और जानवरों की हड्डियों के टुकड़े मिले हैं। फिर मेहरगढ़, वो भी आधुनिक उत्तर प्रदेश में ये हो जाता आपका मेहरगढ़, यहाँ से हमें मिला है चावल और मवेशी, मिट्टी पर खुरों के निशान भी मिले हैं। फिर आगे गुफरा काल देखते हैं, बुर्ज होम देखते हैं, चिरांदा देखते हैं, रूल देखते हैं, इस तरीके से और भी हम लोग साइट देखते हैं। इसे याद कर लेना आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं अस्थायी जीवन की ओर, यानी जब इंसान ये जो नई जीवन शैली स्टार्ट की है इसमें जो अस्थायी जीवन जीना शुरू करते हैं तो अस्थायी जीवन में क्या क्या होता है उसे ज़रा ध्यान से देखा जाए। तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग अस्थायी जीवन की ओर इंसान जब मूव करना शुरू कर देते हैं तो यहाँ पर हमें जो इस चीज़ के बारे में जानकारी मिलता है तो जो पुरातत्ववेत्ता थे, आर्कियोलॉजिस्ट थे, वो जब खुदाई करते हैं, सर्च करते हैं, रिसर्च करते हैं, तब उन्हें पता चला कि कुछ पुरा स्थल में घरों और झोपड़ियों के साक्ष्य मिले उन्हें। फिर कश्मीर में बुर्ज होम में गर्तावास मिले। देखिए गर्तावास क्या होता है? गर्त जोड़ आवास, गर्त यानी धरती के नीचे, यानी धरती के नीचे का जो गुफा बना लेते थे और उसी में लोग रहा करते थे। तो हमें बुर्ज होम एक पुरातत्व स्थल का नाम है जो कि कश्मीर में पड़ता है, वहाँ पर हमें एक गर्तावास मिला। और ये नवपाषाण युग के हथियार भी हमें यहाँ पर मिलना शुरू होते हैं। नवपाषाण युग का जो हथियार था उसका खूबी क्या था कि पॉलिश्ड था। हथियार तो हम लोग शुरू से यूज करते आ रहे थे, पाषाण काल का जो शुरुआत होता हमारा वहाँ से हम लोग शुरू करते आ रहे हैं। तो लेकिन धीरे धीरे इंसान को हथियार से प्रेम होने लगता है, उसे साफ करने लगता है, पॉलिश करने लगता है, धार बना उस पर चढ़ाने लगता है। तो इसे इस काल में हमें यहाँ पर स्थायी जीवन जब इंसान जीना शुरू करते हैं तो वहाँ पर नवपाषाण युग का भी शुरुआत होता है और वहाँ पर हमें पॉलिश्ड हथियार मिलते हैं। चावल, गेहूँ और दाल के भी, दाल अनाज हमें मिले हैं वहाँ पर। लोग कपास भी उगाना शुरू कर दिए जिससे कपड़ा बनाया जा, जाता था, लेकिन उनके रीति रिवाज का ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिला है, किस तरह का उनका कल्चर होता था इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिला। आर्ट एंड आर्ट के बारे में तो थोड़ा बहुत जानकारी मिला है, लेकिन हमें रीति रिवाज के बारे में, कल्चर्स कस्टम्स के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिला है। लेकिन एक अनुमान के अनुसार हमें ऐसा पता चला है कि शायद कृषक और पशुपालक जनजाति रहे होंगे, यानी खेती करने वाले और पशु पालने वाले, ऐसा उनका ट्राइब्स जनजाति रहे होंगे। जनजाति के बारे में हम लोग आगे के स्लाइड में देखते हैं। उसके बाद हम लोग को जो और एक इम्पोर्टेंट चीज़ मिला है जिससे हमें पता चलता है कि लोग आर्ट एंड कल्चर में बिलीव करते करते थे, सॉरी आर्ट करते थे, तो उसका हमें साक्ष्य मिलता है क्या कि एक मिट्टी का बर्तन मिला। जैसा कि मैंने आपको पहले अभी बताया था कि लोग अनाजों का भंडारण करना शुरू किए थे। जैसे यहाँ पर हमने बताया था आपको कि लोग अनाजों का भंडारण करना शुरू कर दिए थे। तो अनाज का भंडारण किस चीज़ में करेंगे? तो स्टोर करने के लिए बर्तन में डाल कर रखेंगे या ज़मीन के अंदर गड्ढा खोद कर उस पर डाल कर रखेंगे। तो इस तरीके से लोग अनाज का भंडार करते थे। लेकिन ज़मीन के अंदर का गड्ढा कोड़ के उस पर अनाज रखते हैं, थोड़ा सा अनसेफ होता था, खराब होने का डर रहता था। तो इंसान बर्तन जो बनाना शुरू किए थे उसी में लोग इंसान अनाज डालकर रखना शुरू किए, भंडार करना शुरू किए। और ये जो बर्तन होते थे मिट्टी के बर्तन होते थे। मिट जो हमें अभी तक वैसे बर्तन मिले उस काल के सारे मिट्टी के बर्तन हैं, जिसको इस्तेमाल किया जाता था भोजन पकाने में, अनाजों को का भंडारण में, चीज़ों को रखने में, इस तरीके का इस बर्तन का इस्तेमाल किया जाता था। अब इंसान जो पका कर खाने लगे तो और सिविलाइज होने लगे, उन्हें ईजली हुआ किसी भी चीज़ को डाइजेस्ट कर पाना, क्योंकि पका हुआ भोजन ईजली डाइजेस्ट होता है।
और इंसान इसी तरीके से आगे बढ़ता है अस्थायी जीवन से, और अभी का जो हमें समाज दिखता है और उसे अभी के समाज की तरफ मूव करना शुरू करता है। यानी अस्थायी जीवन आया, अस्थायी जीवन से धीरे धीरे लोग आपस में जुड़ने लगे, जुड़ने लगे तो समाज का निर्माण हुआ, समाज से गांव का, गांव से शहर का, शहर से नगर का और उस पर देश का। तो ये एक लंबी प्रक्रिया चलती है। तो इसमें जो हमने देखा था कि जहाँ ये जो बताया गया था कि जनजाति रहे होंगे, ये जनजाति क्या है, जरा इसको देखा जाए। देखिए जनजाति क्या होता है, वर्तमान सिनारियो में भी देखें और उस समय के हिसाब से भी देखें तो जनजाति लोगों का एक छोटे समूह होते हैं, यानी बहुत सारे छोटे छोटे समूह होते हैं कुछ लोगों का, जो कि काफ़ी समय से साथ में रह रहे हों और एक दूसरे से संबंधित हों। और ये जो जनजाति लोग होते हैं इनमें लोगों का कार्यों का डिवीजन बटा होता है कि कौन क्या करेगा क्या नहीं करेगा, सबों का एक डिवीजन होता है ट्राइब्स में। कौन पशुपालन करेगा, कौन भोजन इकट्ठा करेगा, कौन शिकार करेगा, ये सारा काम उनमें बटा होता है। कार्य का जो विभाजन पाया जाता है उसमें देखा गया है कि मुख्यतः महिलाएं खेती का सारा काम कर लेती है। बच्चों का काम क्या होता है कि जो पशुओं का छोटा छोटा झुंड है, बकरियों का, गायों का, मवेशियों का, इन सब के झुंडों को चराने का काम करते हैं, यानी भोजन उन्हें खिलाने का काम करते हैं, जंगल में ले जाते हैं, उन्हें चराते हैं। पशुओं का काम होता है कि जानवरों के जो बड़े झुंड होते हैं उन्हें वो चराते हैं। और महिला और पशु मिलकर दोनों जानवरों की सफाई भी करते थे करते हैं, दूध निकालते हैं, बर्तन, टोकरी, औजार, झोपड़ी, इस तरीके से बहुत सारे काम करते हैं। आप अगर किसी भी जनजाति क्षेत्र में जाते हो तो उधर आपको दिखेगा कि उनका अपना एक अलग अच्छा, काफ़ी अच्छा आर्ट एंड कल्चर होता है, उनका एक संगीत होता है, नृत्य होता है। तो ये सारी चीज़ हमें देखने को मिलता है जनजातियों में। और ये जनजाति है स्टार्ट में शुरू हुआ जनजाति से ही समाज, जनजाति बना छोटा छोटा, वो जनजाति ही आगे बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे समाज का, शहर का, नगर का विकास किया। और इन जनजातियों में एक सही तरीके का हायरार्की सिस्टम बनाए रखने के लिए कुछ अनुभवी लोगों को या युवा लोगों को नेता बना लिया जाता था, जिनका काम होता था सबको लीड करना, सबों को के आपस में सुलह कराना, कुछ भी समस्या होने पर लोगों के बीच में काम बांटना, उनके उनका मदद करना, समाज को एक सुव्यवस्थित तरीके से चलाना, जिसमें महिलाएं भी कभी कभी हुआ करती थीं या होती हैं, जो अपना अनुभव शेयर करती हैं। और जनजातियों का जो अपना परंपरा होता है, भाषा होता है, नृत्य, संगीत या चित्रकारी होता है, काफ़ी समृद्ध होता है। अभी भी आप देखोगे जो भी ट्राइबल एरिया है, कभी कभी अगर कहीं पर आपका मेला लगा हुआ है, वहाँ पर आप देख सकते हो जनजाति अपने कुछ कलाकृति को बेचने के लिए आते हैं, तो उन्हें देखकर आप उनके बारे में ज़्यादा समझ सकते हो, जान सकते हो कि जनजाति किस तरीके का जीवन जिया करते हैं, उनका सोच विचार, रहन सहन क्या होता है। और जो जनजाति के लोग होते हैं उनमें भेदभाव नहीं होता है। जैसे हमारे भी उत्तर वैदिक काल में कोई वैसा भेदभाव नहीं था, पूरा समाज बटा रहता था, लोगों में जितने भी समाज के रिसोर्सेस होते थे सबों में सबों का उन पर अधिकार होता था, सबों में वो आपस में बराबरी से बटा होता था। ऐसा नहीं कि कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई ऊंचा नीचा, ये सारा चीज़ नहीं होता था। ये ऋग्वैदिक काल तक भी हमें देखने को मिला है ये सारा चीज़।
तो इस तरीके का हम लोग देखते हैं कि जनजातीय व्यवस्था समाज में हुआ करता था। उसके बाद जब हम लोग आगे देखते हैं तो कुछ महत्वपूर्ण स्थान हमें जो मिले हैं उस समय के, तो उस महत्वपूर्ण स्थान में हम लोग देखते हैं एक तो मेहरगढ़ दिखता है जो कि बलूचिस्तान में है और ये बलूचिस्तान पाकिस्तान में है वर्तमान। और दूसरा हमें हम देखते हैं कि डोजली हेडिंग मिला है जो कि दीमा हासा नामक जगह पर स्थित है और ये असम राज्य में पड़ता है। तो एक एक कर कर दोनों पूरा स्थलों के बारे में एनालिसिस किया जाए यहाँ पर। तो पहला जो हम लोग देखते हैं मेहरगढ़ जो कि बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, वो मैप में कुछ इस तरीके से हमें लोकेट होता है, इस यहाँ पर हमें दिखता है। इसे थोड़ा डिटेल्स में देखा जाए, ये देखिए ये हमारा इंडिया का मैप है, इधर बगल में हमें पाकिस्तान दिखता है, पाकिस्तान में ही ये मेहरगढ़ हमारा यहाँ पर लोकेट हो रहा है। ये बलूचिस्तान पूरा प्रांत हो जाता है, वहीं पर ये हमें मेहरगढ़ दिखता है। ये जो मेहरगढ़ है या बलूचिस्तान का जो ये एरिया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया रहा है इनफैक्ट शुरू से लेके वर्तमान तक, क्योंकि इधर ही से सारे विदेशी आक्रमणकारी भारत में इंटर हुए हैं। भारत का जब आप मैप देखते हैं तो नॉर्थ से लेके ईस्ट तक तो हमें हिमालय रेंज दिख जाता है, ऊपर में नॉर्थ की तरफ पामीर का पठार दिख जाता है, लेकिन ये जो एरिया हमें दिखता है बलूचिस्तान रेंज का, यानी नॉर्थ से वेस्ट का एरिया, यहाँ भी छोटे छोटे पहाड़ हैं, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर जो छोटे मोटे दर्रे हो जाते हैं उस दर्रे से पासे से लोग इंटर किया करते थे। आर्यंस भी इसी क्षेत्र से आए थे, अरबों का आक्रमण भी इसी क्षेत्र से हुआ था, जितने भी विदेशी आक्रमणकारी आए चाहे सिकंदर हो, सारे इसी क्षेत्र से आया करते थे। ये हमेशा से डिस्टर्बिंग जोन रहा और वर्तमान में भी हमारा डिस्टर्बिंग जोन है। यहाँ पर जो बोलन बेलन दर्रे हैं, बेलन दर्रे से मेनली लोग आया करते थे। ईरान जाने का ये इंपॉर्टेंट रास्ता रहा है। जो ईरानी हमारे देश में आए, अरबों का जो आक्रमण हुआ वो भी इसी मार्ग से कुछ हुआ था। और इंसान को यहीं पर, ये जो बलूचिस्तान का हमारा रेंज है, यहीं पर सबसे पहले इंसान को गेहूँ जो के साक्ष्य मिले हैं, यहीं पर सबसे पहले लोग गेहूँ जो उगाना सीखे थे। प्राचीन जो गांव होते हैं उन प्राचीन गांवों में से में से ये भी एक गांव मेहरगढ़ हमें देखने को मिलता है। मेहरगढ़ जो हमें खुदाई के बाद जो शहर मिला है वो कुछ इस तरीके से दिखता है। चौकोर डिजाइन में घर बने हुए हैं सारे, स्क्वायर डिजाइन में उनके कमरे हैं, रेक्टेंगल आयताकार बोल सकते हैं उसे। <clears throat> प्रत्येक घर में हमें देखने को मिलता है चार या अधिक कमरे मेनली दिख जाते हैं। मे, मे, मेनली देखा जाए तो चार कमरे दिखते ही दिखते हैं मुख्यतः अधिकतर घरों में। वो सभी पूर्वजन्म में विश्वास करते थे, ऐसा पाया गया, क्योंकि जो वहाँ पर हमें समाधान मिला है जहाँ पर इंसान को मरने के बाद दफना दिया जाता है, उसमें हमें बहुत सारे उनके औजार हथियार सामान मिले, जिससे इन्हें पता हमें पता चलता है कि लोग ऐसा मानते होंगे कि इंसान का पूर्व जन्म होगा तो ये उनके इस्तेमाल में आएगा। इस तरीके से लोग जो मरते थे उनके बॉडी को दफनाने के साथ साथ उनके उस इस्तेमाल के कुछ चीज़ों को भी दफना दिया जाता था।
फिर हमें वहाँ पे विभिन्न जानवरों के हड्डियाँ भी प्राप्त हुए हैं। सबसे पहले ये याद रखने वाला पॉइंट है, पहले हमें हिरन और सुअर का हड्डी मिला यहाँ पर। ये बात अलग है कि सबसे पहले कुत्ते को पालतू बनाया गया था, लेकिन सबसे पहले जिस जानवर का हड्डी मिला वो हिरन और सुअर थे। और उसके बाद के स्तरों में हमें भेड़ और बकरियों का हड्डी मिले हैं यहाँ पर से, मेहरगढ़ में से। इससे हमें साफ पता चल जाता है कि हाँ, लोग पशुपालन किया करते थे। ये पशुपालन का साक्ष्य हो जाता है मेहरगढ़ से। और दूसरा जो हमारा शहर है वो है दोजली हेडिंग, दीमा हासा, असम। ये है हमारा दोजली हेडिंग, ये ये यहाँ पर असम में लोकेट करता है। ये मेनली चीन और म्यांमार जाने का जाने वाला रास्ते में पड़ता है डोजली हेडिंग। यहीं से रास्ता निकलता है चीन को जाने का। ये हमारा नीचे में म्यांमार है, इधर को जाने का। ये ब्रह्मपुत्रा घाटी की पहाड़ी पे हमें ये जो शहर है हमारा, यानी पुरातात्विक स्थल है दोजली हेडिंग, ब्रह्मपुत्रा घाटी की पहाड़ी पे हमें मिला है। यहाँ पर खराल और मुसल जैसे पत्थर के उपकरण भी मिले हैं। खराल और मुसल पत्थरों के प्रकार होते हैं जिसके हमें उपकरण यहाँ पर देखने को मिले हैं। इससे जिससे हमें पति पता चलता है कि हाँ, वहाँ पर भी अनाज उगाए जाते थे। और जेराटाइट पत्थर भी मिला है जो कि चीन से आया हुआ, क्योंकि चीन में जेराटाइट का मात्रा है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वहाँ पर काष्ठाम मिले हैं। अब सवाल उठता है काष्ठाम होते क्या, काष्ठाम के औजार और बर्तन जो मिले हैं वो मेनली काष्ठाम होते क्या है। देखिए काष्ठाम क्या होता है, जो भी बहुत ही पुराना लकड़ी हो, धीरे धीरे सख्त होकर जो पत्थर बन जाता है उसे ही काष्ठाम कहते हैं। यानी लकड़ी बहुत दिन तक दबा रहा, धीरे धीरे सख्त होते या सख्त होते होते हार्ड होते होते वो पत्थर बन जाता है, उसे ही काष्ठाम कहा जाता है। तो यहाँ पर हमें काष्ठाम के भी हथियार और औजार मिले हैं। ये हमारा डोजली हेडिंग हो जाता है। तो गाइज इस चैप्टर में हम हमने मेनली सीखा है कि इंसान जो डेवलप करना शुरू करता है भोजन संग्रह से शिकारी, पशुपालक, कृषक और स्थायी जीवन। यानी इस चैप्टर का मेन मोटो था कि इंसान किस तरीके से कृषक बना और स्थायी जीवन जीना शुरू किया, वो हम हमें यहाँ पर सीखने को मिलता है। कृषक बना पहले क्योंकि इंसान खेती के बारे में जानने लगा था, पेड़ पौधों को देखकर सीखने लगा था, उनके अंकुरन को जानने लगा था, खेती करना शुरू किया, जिससे बसने का प्रक्रिया का प्रारंभ होता है। बसने का प्रक्रिया का प्रारंभ होने से इंसान जो बसना शुरू करता है उससे एक नया जीवन शैली शुरू होता है। और नया जीवन शैली इंसान को जो खाना बदोश थे, बंजारे थे, इधर उधर भटकते रहते थे, अब वो अस्थायी जीवन की तरफ बढ़ना शुरू कर देते हैं। कलाकृति भी शुरू करते हैं, जनजातियों का निर्माण होता है। ये जनजाति ही आगे चलकर समाज बनाते हैं, यानी गाँव बनाते हैं, शहर बनाते हैं। और जो हमें महत्वपूर्ण शहर मिले मेहरगढ़ और बलूचिस्तान, ये उस समय के जो इंसान जब बसना शुरू कर देते हैं, बसने का प्रक्रिया से जो अस्थायी जीवन शुरू होता है, ये अस्थायी जीवन के हमें साक्ष्य दिखते हैं। मेहरगढ़ और बलूचिस्तान ये उस समय के यानी अस्थायी जीवन के साक्ष्य हैं उस वक्त के।
गाइज ये हमारा आज का सारा समरी था। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन सेशन में आते हैं। ये हमारा रहा इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस। पहला, ब्रह्मपुत्रा की घाटी की एक पहाड़ी पर स्थित पूरा स्थल निम्न में से कौन है? यानी ब्रह्मपुत्रा घाटी की पहाड़ी पर निम्न में से कौन सा पूरा स्थल स्थित है? दूसरा हम लोग देखते हैं, निम्न में से किस दर्रे के निकट मेहरगढ़ स्थित है? यानी <clears throat> इनमें से कौन सा दर्रा है जिसके पास से मेहरगढ़ हमें देखने को मिलता मिला है, जहाँ पर कुछ समय पहले ही मैंने बताया था कि मेहरगढ़ का <clears throat> जो मेहरगढ़ के बगल में जो दर्रा है वहाँ से लोगों का आवागमन बहुत बड़ा है, वहीं से विदेशी आक्रमणकारी भी आया करते थे। तीसरा, सबसे पहले निम्नलिखित में से किस जंगली जानवर को पालतू बनाया गया था? बड़ा इजी क्वेश्चन है, आप इजीली बता सकते हो। नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्थान पर इंसानों ने सबसे पहले गेहूं जौ उगाना सीखा था? ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। फिर हम लोग देखते हैं काष्ठाम का अर्थ क्या है। काष्ठाम थोड़ा सा <clears throat> आप समरी देखोगे, आपको देखे ही हो, उसमें आपको पता चल ही गया होगा काष्ठाम किसे कहते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, निम्न लिखित में से कौन से स्थान नवपाषाण काल के नहीं है? यहाँ पर ध्यान देना, नवपाषाण काल के नहीं है। और लास्ट क्वेश्चन है इसका, मेहरगढ़ <coughs> निम्न में से किस किस जानवर या जानवरों की हड्डियां प्राप्त हुई है जो पहले के स्तरों में के नहीं है? यानी मेहरगढ़ से मेनली हमें इनमें से कौन से जानवर की हड्डी प्राप्त हुई है जो पहले के स्तरों के नहीं है, यानी ये जो हमारा नवपाषाण काल है उसके पहले के काल के नहीं दिखते हैं। तो ये सारे आंसर जो क्वेश्चंस हैं इनका आप आंसर कमेंट सेक्शन में दे देना, नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बाकी आज के लिए बस इतना ही। ये हमारा रहा ऑनलाइन सारा address. Thank you for watching this video. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फर्दर वीडियोज आपको मिलते रहे, इसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, इसके लिए आप बेल आइकन को दबा दें। और मेन इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको हमारे इस वीडियो में कुछ भी प्रॉब्लम दिखता है, लगता है कि इसे कुछ और बेहतर बनाना चाहिए था, वैसा कोई भी आपको कंप्लेन हो या सजेशन हो, तो प्लीज़ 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 आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने कंप्लेन को, सजेशन को हम्बली हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, ताकि नेक्स्ट वीडियो में उसे सुधारा जा सके और भी अच्छा बनाया जा सके। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।